ठीक है जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब हम जिस चीज़ पे काम करने वाले हैं that is text classification. और ये जो नोटबुक है ऑनलाइन हमने टेंसरफ्लो की जो वेबसाइट है वहाँ से ली है, ठीक है, तो आप भी वहीं से डाउनलोड कर सकते हैं। तो इस नोटबुक का नाम है बेसिक टेक्स्ट क्लासिफिकेशन टेंसरफ्लो के ऊपर। ये इसकी वेबसाइट है। अगर आप लर्न पे जाएंगे टेंसरफ्लो में तो वहाँ पे ट्यूटोरियल्स के अंदर ये M L basic with Keras के अंदर बेसिक टेक्स्ट क्लासिफिकेशन है, तो आप वहाँ से इस नोटबुक को ग्रैब कर सकते हैं। इसका लिंक ऑलरेडी मैंने आप सभी को तो भेज दिया हुआ है, सो you know कि ये किस तरीके से काम करती है। Now we will start working on this one by one. Code को हम रन करेंगे और इसको देखेंगे, ठीक है। और होपफुली हम अपना जो मॉडल है उसे ट्रेन करेंगे इसके ऊपर और फिर इसके ऊपर हम एनालिसिस करके फाइनलाइज करेंगे कि किस तरीके से आप टेक्स्ट को क्लासीफाई कर सकते हैं। And this classification is not semantic but sentiment. अब समझ है ना इन दोनों लफ्ज की, अल्फाजों की जो मैंने आपको बताए हैं। सिमेंटिक होता तो क्या होता है, एप्पल और इधर उधर की चीज़ों के बारे में पता लगाते हैं कि ये एन ई आर्स हैं या क्या है, ठीक है। अब हमने इस नोटबुक के बारे में, ये बेसिकली टेंसरफ्लो की जो लाइब्रेरी है उसके अंदर ऑटोमेटिकली इन्होंने एज ए ट्यूटोरियल अपलोड की हुई है, and the data is taken from somewhere else, जो यहाँ पे मैं अभी आपको दिखाऊंगा। लाइब्रेरी के अंदर matplotlib, O S R E, shutil, string and TensorFlow, ये कुछ हमने मॉड्यूल्स जो हैं उनको यूज़ करना है। <coughs> ये डिफरेंट किस्म के मॉड्यूल्स हैं जो यूज़ होते हैं लाइब्रेरी के अंदर। और अक्सर जो आपके फॉर एग्जांपल ये जो लाइब्रेरी है O S R E, shutil and S H util इसे भी बोला जाता है, स्ट्रिंग एंड टेंसरफ्लो की बाकी library, these are automatically installed when you install TensorFlow. तो ये यहाँ पे ऑलरेडी इंस्टॉल्ड होती हैं, आपने जैसे इन्हें कॉल करना होता है एंड then it's fine. और ये जो लाइब्रेरीज यूज की गई हैं ये बेसिकली इनका फंक्शन ये है कि आपके डेटा को फोल्डर स्ट्रक्चर के अंदर कैसे मैनेज करना है, ठीक है। तो इस वजह से ये लाइब्रेरीज जो हैं हमें यहाँ पे लिखाई जाती हैं। खैर <coughs> सबसे पहला काम मैं ये जो रन करता हूँ इससे पहले फिर हमारा काम आगे चलना है, अदरवाइज नहीं चलना। और ज़ाहिर बात है अगर मैं इसको रन करूंगा then I need to download the data set as well, जो यहाँ पे मेरे पास नहीं पड़ा हुआ। यूआरएल यहाँ पे है, अगर डाउनलोड नहीं करता मैं डायरेक्टली यूआरएल से भी फेच कर सकता हूँ अपना डेटा, ठीक है। तो यूआरएल डेटा का यहाँ पे दिया हुआ है। मैं लिंक इस ट्यूटोरियल का आपको भेज देता हूँ ताकि आप साथ साथ अगर परफॉर्म करना चाहें तो you can do that. Okay, तो ये जी हमारे पास कुछ इस तरीके से डेटा है, डेटा किस चीज़ का उसको देखते हैं। जो टेंसरफ्लो का वर्जन है 2.11, उनकी नोटबुक के अंदर जो चीज़ें रन की हुई हैं मैं उनको नहीं छेड़ा। <coughs> अगर रन करना पड़ा then we will run it afterwards. अभी सिर्फ एक दफ़ा गो थ्रू करेंगे, और जब भी नोटबुक को खोली जाए सबसे पहले उसे आप गो थ्रू करें एक दफ़ा, फिर उसके बारे में सोचें कि हमने इस पे क्या एनालिसिस करना है। Sentiment analysis. This notebook trains a sentiment analysis model to classify movie reviews as positive or negative. तो कौन सी क्लासिफिकेशन हुई? बाइनरी, पॉजिटिव या नेगेटिव, ठीक है। दो किस्म की क्लासिफिकेशन हमने करनी है। इसका मतलब ये हुआ कि जो हमारे पास डेटा आना है उसके मॉडल्स के ऊपर, उसके डेटा के इनपुट के ऊपर <coughs> या तो पॉजिटिव का लेबल होगा या नेगेटिव का लेबल होगा, ऐसे ही है। और फिर हम ये भी देखेंगे कि एनएलपी का डेटा किस फॉर्म में हमारे पास आता है। पहले आता था जी सीएसवी की फॉर्म में, एक्सेल की फॉर्म में, जो डेटा स्ट्रक्चर हमारे पास सबसे पहले हम यूज करते होते थे। फिर डेटा हमारे पास आया इमेजेस की फॉर्म में, तो इसका डेटा किस फॉर्म में आता है हम वो देखेंगे, ठीक है। अब ये जो डेटा है हमारे पास रिव्यूज का डेटा है, रिव्यूज जो मूवीज डेटाबेस यानी कि इंटरनेट मूवी डेटाबेस के रिव्यूज का डेटा है। बाइनरी क्लासिफिकेशन है और widely applicable kind of machine learning problem है, और sentiment analysis बहुत ज्यादा यूज होता है। अब आगे बात करते हैं कि ये डेटा कहाँ से लिया गया। ये डेटा सेट के अंदर पचास हजार मूवी रिव्यूज का टेक्स्ट है, ठीक है। That contains fifty thousand text of fifty thousand movie reviews from the Internet Movie Database, यानी कि I am D B की जो वेबसाइट है वहां पे लोगों ने कमेंट्स किए हुए हैं, रिव्यू दिए हुए हैं डिफरेंट मूवीज के ऊपर, वो डेटा सेट है। और ये स्प्लिट किया गया है पच्चीस सौ और पच्चीस सौ की review for testing and training, ठीक है। पच्चीस सौ पच्चीस, सॉरी, पच्चीस हजार, पच्चीस हजार in testing and training sample. The training and testing sets are balanced. Balance का मतलब क्या है कि जितने आपके पॉजिटिव वाले हैं उतने ही नेगेटिव वाले हैं डेटा सेट्स रिव्यूज। बैलेंस का मतलब ये है ना कि साइड पे पॉजिटिव इधर नेगेटिव, सेंटर में वो बैलेंस हो, ठीक है। बैलेंस का मतलब है कि जितने आपके equal number of positive and negative numbers होंगे रिव्यू के। फिर डाउनलोड कैसे करना है, you can download this with this GZ file, tar GZ file है, which is a kind of compress data. और एनएलपी को जब भी आप डेटा को डाउनलोड करेंगे तो ये कंप्रेस्ड फॉर्म में यानी कि जी जिप फाइल में आपको मिलेगा। रीजन क्या है, आधे से ज्यादा डेटा की स्पेस कम हो जाती है जी जिप के अंदर आने के बाद, ठीक है। So you will download it और उसके बाद आप इसे यूज कर सकते हैं। अब डेटा सेट के अंदर जब ये कमांड रन की जाएगी, सबसे पहले आपके पास डेटा सेट आ गया और उसकी डायरेक्टरी हमने बता दी कि डेटा सेट रखना कहाँ पे है। So this is normal, I didn't run this, now we will run this afterwards. पहले हम इसको पूरी नोटबुक को देखते हैं कि क्या-क्या किया गया है और जो टर्म्स हमने आज पढ़ी हैं उनको हम चेक करेंगे।
अच्छा, ये डेटा सेट डाउनलोड होने में अच्छा खासा टाइम लगता है, मतलब 26 सेकंड 27 सेकंड से स्टार्ट हुआ और यहाँ पे इसको 2 मिनट 19 सेकंड लगे हैं उनके ऑनलाइन वर्जन पे जो उन्होंने अपलोड की हुई है, ठीक है। So if I start running this it will take more time, तो लेट्स सी आफ्टरवर्ड्स जब हम इसको नोटबुक को एक दफ़ा देख लेते हैं फिर हम इसकी तरफ आते हैं। तो डेटा सेट की जो डायरेक्टरी है उसके अंदर डेटा कुछ इस तरीके से होगा, train and then I M D B vocab, test, readme and I M D B E R dot text, ठीक है। मतलब ये यहाँ पे ट्रेनिंग का एक फोल्डर होना चाहिए, फिर एक टेस्टिंग का, और बाकी कुछ इसके डेटा सेट के साथ कुछ वोकैब आई होगी कि इसका क्या मतलब है, फलां चीज़ का क्या मतलब है, फलां चीज़ का क्या मतलब है, क्योंकि एनएलपी के डेटा के साथ कुछ एब्रीवेशन चीज़ें भी होती है ना, एब्रीवेटेड, तो उसका भी डेटा आपको दिया होगा, जिसे हम मेटा डेटा बोलते हैं कि डेटा का अपना डेटा। देन हमारे पास ये ट्रेनिंग डायरेक्टरी है और उसको हमने सेट कर दिया कि ट्रेनिंग डायरेक्टरी, ट्रेन वाला फोल्डर जो है वो हमारी ट्रेनिंग डायरेक्टरी ये, ठीक है, उसको हमने दे दिया कि ये हमारी ट्रेनिंग डायरेक्टरी है। डायरेक्टरी होता है फोल्डर, जब हम इसको रन करेंगे यू विल अंडरस्टैंड, और होपफुली आपने कल रन किया होगा, मैं इस वजह से मूव कर रहा हूँ। फिर हमारे पास पीओएस क्या होता है, ट्रेन पीओएस एंड यहाँ पे ट्रेन एनईजी। तो ये पीओएस वो नहीं है जो भी हमने पढ़ा था, this is positive and this is negative. तो इस वजह से जब भी आप डेटा डाउनलोड करें आप देखें कि पीओएस का क्या मतलब है, एनईजी का क्या मतलब है, या कुछ और टर्म्स हो सकती हैं, तो इस वजह से मेटा डेटा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। फिर यहाँ पे उन्होंने सैंपल फाइल को यहाँ पे प्रिंट किया, जैसे हमने पहली इमेज को नहीं प्रिंट किया था सीएनएन के अंदर, ये एक रिव्यू को हमने यहाँ पे प्रिंट किया, ठीक है। रेचल ग्रिफिथ राइट्स, क्योंकि आईएमडीबी का डेटा है, जो लोगों ने नामों के साथ प्रिंट वहां पे रिव्यू लिखे हैं वो उनको कन्वर्ट कर रहा है कॉलन को कि इसने लिखा है, Rachel Griffith writes and directs this award winning something like that and so on and so forth, ठीक है। अब अगर आपके पास ये नेम्स टेक्स्ट के अंदर आ रहे हैं, फॉर एग्जांपल ये जो रिव्यू लिखा गया है इसका मतलब ये है कि फलां ने ये डायरेक्ट की और लिखी फिल्म और उसको अवार्ड मिला है, तो यहाँ पे हम वो नाम देखेंगे। अक्सर औकात आपको एनएलपी के अंदर जिसने रिव्यू लिखा हुआ है उसका नाम भी आ जाता है, ठीक है। जैसे आप अगर मेन डेटाबेस देख रहे हैं, जैसे फॉर एग्जांपल आप sentiment analysis का डेटा एनालिसिस कर रहे हैं फेसबुक की पोस्ट के ऊपर, ठीक है, तो आप अक्सर औकात उनकी आईडीज के नेम्स भी ले सकते हैं। So you can convert that into different kind of names, और उससे आप लोकेशन का अंदाजा भी लगा सकते हैं, ठीक है। But this is another thing. Now load the data, आपने डेटा लोड कर लिया इससे, फिर आपने कुछ डायरेक्टरीज को रिमूव कर दिया बीच में से, and then you go towards different other steps यहाँ पे। अब बैच साइज और हमने ट्रेन टेस्ट स्प्लिट के अंदर डेटा को स्प्लिट भी कर सकते हैं या वैलिडेशन के अंदर हम डेटा को अपनी मर्जी से स्प्लिट कर सकते हैं। यानी कि जो पच्चीस हजार हमारे पास एक साइड का डेटा, पच्चीस हजार एक साइड का डेटा, उसमें जो कुछ वैलिडेशन के लिए भी रख सकते हैं और फर्दर हम उससे कुछ जो है हमारे पास टेस्टिंग के लिए जो ऑलरेडी हमारे पास पड़ा हुआ है ट्रेनिंग एंड टेस्टिंग जो हमने स्टार्ट में किया था उसके अंदर कन्वर्टेड है, उससे भी हम, अ, इसको स्प्लिट मार सकते हैं या हम वैसे एक परसेंटेज के अलावा भी नंबर दे सकते हैं कि यहाँ से यहाँ तक आप ले लो। But the best way is to splitting the data. Okay, अब यहाँ पे हमारे पास बीस हजार फॉर ट्रेनिंग एंड पच्चीस हजार टोटल है, ठीक है। तो हम अब आगे देखते हैं कि यहाँ पे क्या होता है। हमारे पास यहाँ पे रिव्यू का लेबल आ गया। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे अगर आप गौर करें तो लेबल हमारे पास या जीरो होगा या वन होगा। तो आप में से कितने लोगों को पता है कि यहाँ पे जीरो क्या शो, शो कर रहा है और वन क्या शो कर रहा है? One positive and zero negative. अगर आपने रन किया होगा तो फिर आपको ये सही पता चलेगा, अदरवाइज इट्स बेटर कि आप इसको देख लें। नाउ द थिंग इज कि ये लेबल आया है जीरो यहाँ पे, अगर आपको नहीं भी पता चल रहा तो आप चेक कर सकते हैं कि किस तरीके से इसका कमेंट लिखा हुआ है रिव्यू। सो एक दो चीज़ों से अंदाज़ा लगा के भी आप देख सकते हैं। और आप देख रहे होंगे कि यहाँ पे बहुत बड़ी लाइनों में भी रिव्यूज लिखे हुए हैं और छोटी में भी। जारी बात है कुछ लोग कहते हैं नाइस, उनका यहीं पे रिव्यू खत्म। कुछ लोग बहुत डिटेल में लिखते हैं, कुछ लोग मीडियम डिटेल में लिखते हैं। उस चीज को भी यहाँ पे काउंट किया जाता है, लेंथ ऑफ ए सेंटेंस या रिव्यू, वो भी हम काउंट करेंगे। एंड देन हमारे पास लेबल्स आ गए, उन लेबल्स को हमने चेक कर लिया, क्लास नेम्स उनको असाइन हो गए, सारा कुछ दैट्स देयर, ट्रेनिंग होगी। अब हमारे पास यहाँ पे टू क्लासेस के साथ हमारा जो डेटा है वो स्टार्ट होता है और हमारे पास फाइव थाउजेंड जो वैलिडेशन के लिए जाते हैं। लेकिन there are many things which we use to process the data या प्री प्रोसेस द डेटा। क्योंकि ये एनएलपी का डेटा है इस वजह से इसकी प्री प्रोसेसिंग डिफरेंट है। ये वो नंबर्स की तरह नहीं होगी, इमेज की डिफरेंट थी। इमेज में हमने पिक्सल्स को रीड करके एनालाइज करके फिर नॉर्मलाइज किया था। यहाँ पे हम किसको करते हैं, वी विल सी नाउ। हमने करना है standardize, tokenize, vectorize the data using helpful this module layer from TF. हमने पढ़ा है टोकनाइज, तो हमारे पास स्टैंडर्डाइज और वेक्टराइज क्या चीजें हैं इनको हम देखेंगे कि स्टैंडर्डाइज कैसे होता है और वेक्टराइज क्या होता है। यहाँ पे बाकायदा उन्होंने एक्सप्लेन भी किया है एंड नाइस नोटबुक जो होती है वो आपको बताती भी है कि जो हम चीज पढ़ रहे हैं उस पर लिखा क्या हुआ है। मैं अगर इसको थोड़ा सा जूम इन करूं, Standardize refers to the pre-processing the text, typically to remove punctuation or HTML elements.
वो होता है ना अक्सर औकात जब आप किसी चीज को, अ, लेके आ रहे होते हैं तो अक्सर रिव्यूज को उन्होंने बोल्ड में लिखा होता है H T M L tags use करके। H T M L tag होते हैं, हेडर्स दोनों साइडों पे यूज कर लिए जाते हैं या डिफरेंट किस्म के अदर टैग्स। यानी कि सबसे पहला काम ही पंक्चुएशन को रिमूव करना है। एनएलपी के अंदर पंक्चुएशन का रोल बहुत कम है, होता है नए मॉडल्स के अंदर, but for now it's nothing. H T M L को रिमूव करना, तो इसको हम बोलते हैं स्टैंडर्डाइज करना, यानी कि removing the punctuation and H T M L tags. Tokenize क्या होता है? स्प्लिटिंग स्ट्रिंग इनटू टोकन्स। अब इस, इसकी एग्जांपल आपको पता है कि सारी की सारी स्ट्रिंग को टोकन्स में डिवाइड कर लेना सिंगल वर्ड्स के अंदर, ठीक है, इंडिविजुअल वर्ड्स। वो कैसे होता है? जो स्पेसेस होती है ना, स्पेस बार जो भी लगाते हैं हम, ठीक है, उनकी बेस पे हम कर सकते हैं। तो हमारे पास डेटा आ गया, आप कहें कि स्पेस की बेस पे सभी को स्प्लिट कर दो, दैट इज कॉल्ड टोकनाइज, ठीक है। अब अगली चीज वेक्टराइज क्या है? Vectorization refers to the converting tokens into numbers so they can be fed into the neural network. All of these tasks can be accomplished with this layer. क्या होता है, आप जो आपका टेक्स्ट है ना, सबसे पहले वो एक बड़े सेंटेंस में है, उसको साफ कर लिया, punctuation remove and all the other things removed. Then दूसरा काम है उसको टोकनाइज छोटे-छोटे वर्ड्स में कन्वर्ट कर लिया। अब हर टोकन को एक नंबर में इनकोड करना है, उसको हम बोलते हैं वेक्टराइजेशन, ठीक है। कन्वर्टिंग टोकन्स इनटू नंबर्स, यानी कि दी का कोई एक नंबर हो जाएगा, एम का कोई एक नंबर हो जाएगा, सैट का कोई एक नंबर हो जाएगा, कैट का कोई एक नंबर हो जाएगा। So you will convert that into different numbers. क्यों? क्योंकि न्यूरल नेटवर्क क्या करता है, नंबर्स को प्रोसेस करता है ना at the end. So you need to define that number. और वो कैसे होगा? वो इस लेयर के थ्रू होगा, T F Keras dot layers text vectorization, ठीक है, इसी लेयर के थ्रू हम इसको कर सकते हैं। अब देखते हैं जी, as you saw above the reviews contain various HTML tags like this one. These tags will not be removed by default standardizer in the text vectorizer layer, which converts text to lowercase and strip punctuation by default, but doesn't strip HTML. You will write a custom standardization function to remove HTML command. ये जब से नोटबुक आई है ना, वो कहते हैं अपना एक फंक्शन लिखें जिससे क्या होगा, सारे के सारा एचटीएमएल के टैग खुद ब खुद रिमूव हो जाएंगे। But I think there was an update recently, मैंने चेक नहीं की अभी, I was reading some document and I still remember के वेक्टराइजेशन के अंदर उन्होंने कोई अपडेट की है जिसकी वजह से आप HTML tags remove कर सकते हैं with text vectorization layer. So we need to check that, we will check it later on, but for now अब उस फंक्शन को बनाने के लिए जारी बात है आप स्टैंडर्डाइजेशन का एक फंक्शन डिफाइन करेंगे, वी विल सी दैट कि कैसे डिफाइन होगा। And then to prevent training testing skew, also known as the training testing training serving requeue skew, इससे क्या होता है मुराद मैं अभी आपको बताता हूँ। It is important to process the data identically at train and test time.
अब मैं आपको बताता हूँ क्या चीज होती है। स्क्यू का मतलब है कि एक को आप स्टैंडर्डाइज कर रहे हैं, दूसरे को नहीं कर रहे, तो वो एक तरफ से चिपका सा डेटा हो जाए और दूसरी तरफ से वैसा ही रहे। जैसे नॉर्मलाइजेशन के दौरान नहीं होता क्या आप एक हाई वाले या एक साइड वाले आप कर लें चेक, ठीक है, और दूसरे साइड वाले करें ना, तो आधा डेटा स्टैंडर्डाइज होकर छोटे स्केल पे आ जाए और जो बड़ा डेटा है वो वहीं पे वहीं रहे, तो एक साइड से चिपका पिच का डेटा हो जाएगा, यानी कि ट्रेनिंग और टेस्टिंग दोनों में स्क्यूनेस आ जाएगी, ठीक है। तो उसको बचाने के लिए हम क्या करते हैं, दोनों को आइडेंटिकली एट अ टाइम हम ट्रीट करते हैं ताकि सभी में सेम इंफॉर्मेशन हमारी प्रोसीड करें। तो हम इसके अंदर डायरेक्टली जो है वो मॉडल के अंदर इसको लगा लेंगे इस फंक्शन को। That's why we are creating the function, otherwise हम सिंपली एक कमांड यूज करके भी ये रिमूव कर सकते थे। तो हमने ट्रेनिंग के दौरान इसे रिमूव करना है, तो इस वजह से during the process of training we will add this function there. Let's define the function. ये फंक्शन सिंपल कस्टम स्टैंडर्डाइजेशन का है, यानी कि आप कोई भी डेटा देंगे उसमें से क्या करेगा, रिप्लेस कर देगा लोअर केस को, ये वाले टैग्स को विद दिस वन। मतलब जहां जहां पे ये चीज आ रही है वहां वहां पे स्पेस आ जाएगी, ठीक है, समझ रहे हैं बात को? इट्स सिंपल, सिर्फ रिप्लेस किया, जैसे वर्ड में नहीं करते कंट्रोल एच, अगर आपको पता है कंट्रोल एफ से फाइंड होता है और रिप्लेस कर देते हैं। अगर हम फाइंड एंड रिप्लेस का फंक्शन यूज करें तो फाइंड करें किसी भी टेक्स्ट को, उसे खाली से ख़त्म कर दें तो इसका मतलब है वहां पे कुछ भी नहीं आएगा कि ये जगह खाली कर दो, तखलिया। तो आप एच टी एम एल को टैग्स को बोल रहे हैं तखलिया भाई निकलो यहाँ से। So that's what this function is doing and it's really simple. और उसके बाद आप क्या करते हैं, आप यही नहीं सिर्फ आप डिफरेंट किस्म की पंक्चुएशंस वगैरह को भी यहाँ से रिमूव करते हैं, यानी कि कोई भी इससे रिजेक्ट फंक्शन को यूज करके किसी भी किस्म की कोई भी पंक्चुएशन आप उसे रिमूव कर देते हैं। रिजेक्ट्स फंक्शंस क्या होते हैं, जो आपका एक पैटर्न को चेक करते हैं और अगर वो पैटर्न से रिलेटेड कोई भी चीज आ जाए उसे रिमूव कर देते हैं, ठीक है। तो आप यहाँ पे बेसिकली पंक्चुएशन की रिजेक्ट्स फंक्शन की बेस पे उसे रिमूव कर रहे हैं। So we will see now standardize का हमारा एक फंक्शन बन गया जिसमें पंक्चुएशन रिमूव करनी थी and then we need to use those to remove those HTML tags. वो फंक्शन बन गया। Now you will create text vectorization layer, वही लेयर जो स्टार्ट में पहले हमने बनानी थी लेकिन हमें पता था कि उसमें कोई प्रॉब्लम है और फंक्शन क्रिएट किया हमने। Standardize, tokenize and vectorize data. अब to set the output mode to int to create unique integer indices for each token, ठीक है, यानी कि जो हमारी लेयर ये काम करेगी वो स्टैंडर्डाइज करेगी फंक्शन, ठीक है, फिर टोकनाइज करेगी, फिर उसको आउटपुट करेगी एक इंटीजर में। वही तो मकसद है ना वेक्टराइजेशन का, अगर आप गौर करें। यानी कि हमारे पास पहले आया एक टेक्स्ट, ये पेज टेक्स्ट, टेक्स्ट से हमने रिमूव किया एच टी एम एल टैग्स को और पंक्चुएशन को, ठीक है, ये कोमा ये रिमूव कर दिया। अब हमने इसको टोकन में कन्वर्ट करना है हर एक सेंटेंस को, दी कैट, एंड सो ऑन कर दिया। अब न्यूरल नेटवर्क को चाहिए नंबर, तो हमने हर टोकन का एक नंबर असाइन कर देना है, उन्नीस, बीस, इक्कीस, so on and so forth, ठीक है। और इस मॉडल को पता है कि उन्नीस किसका, बीस किसका, इक्कीस किसका है। ये सारे स्टेप ही आपकी वेक्टराइज लेयर के अंदर हैं। अगर आप गौर करें, layer text to vectorize, standardize करने के लिए हमने कस्टम स्टैंडर्डाइजेशन फंक्शन यूज किया है, ठीक है। एंड देन टोकन हमने बनाया है मैक्स फीचर्स की बेस पे, मैक्स टोकन की बेस पे, और आउटपुट जब हमने इंटीजर कर दी वो ऑटोमेटिकली वेक्टर बन गया। इंटीजर क्या है, इंट है ना, एक नंबर है ना, तो उसके अंदर जब आउटपुट ऑटोमेटिकली टोकन की चलेगी वो खुद ब खुद ही इंटीजर बन गया, ठीक है। एंड देन आउटपुट सीक्वेंस हमारी उसकी सीक्वेंस लेंथ हमने सिंपल रख ली कि कितनी सीक्वेंस की लेंथ है। नाउ यू विल सी यहाँ पे हमारे पास प्री प्रोसेस हो गया डेटा। प्री प्रोसेस का मतलब है हमने tokenise, standardize, tokenize and vectorize, ये तीन चीजें याद रखें एनएलपी के स्टार्ट में, ये बहुत जरूरी है। ये वही है स्टैंडर्डाइजेशन, नॉर्मलाइजेशन, स्केलिंग, सारा कुछ जो हम न्यूमेरिक से कर रहे थे ये उसी तरीके का काम है, बट फॉर एनएलपी यानी कि टेक्स्ट का data. Okay, next you will call adapt to fit the state of the pre-processing layer to the dataset. This will cause the model to build an index for strings to integer. ठीक है, यहाँ पे हम एक इंडेक्स भी प्रिपेयर करेंगे स्ट्रिंग टू इंटीजर का, जिसका मकसद ये है कि हर एक इंटीजर जो है वो एक स्पेसिफिक स्ट्रिंग के साथ मैच कर रहा हो, यानी कि जो उन्नीस का डी है वो उसके साथ मैच कर रहा हो। So we will see. Okay, <clears throat> वो ये भी कह रहे हैं it is important to only use your training data when calling adapt. Using the test data set would leak information. Leak information से मुराद ये है कि वो जो इंफॉर्मेशन आप टेस्ट डेटा के भी यूज कर रहे हैं उससे ये होगा कि आपका जो डेटा है वो ओवरफिटिंग की तरफ चला जाएगा, ठीक है। लेट्स सी कि ये किस तरीके से हमारा लेबल जो है यहाँ पे काम करता है। बेसिकली, अ, बिल्कुल यही बात है जो अभी लिखी है अली ने कि आप चीट करवाने लग जाएं कि मतलब पेपर कल को है, बच्चों को पहले दस दस हजार का क्वेश्चन पेपर भेज दें, समझ रहे बात को, डेटा लीक करना टेस्ट का। सो, अब यहाँ पे सिंपली क्या है, अडेप्ट का फंक्शन यूज हुआ है, ट्रेनिंग के डेटा पे हुआ है, और इसका मकसद क्या है, हमने अडेप्ट को फिट किया state of the pre processing layer to the data set. जो हमारी प्री प्रोसेसिंग लेयर थी ना, वेक्टराइज लेयर, उसके मुताबिक इसका इंडेक्सिंग किया अडेप्ट लेयर के थ्रू, ठीक है। यानी कि ये वाली जो वेक्टराइज लेयर है इसको, ये पूरी की पूरी लेयर हमने यूज की, इसको अडेप्ट करवाया है अब हमने ट्रेन टेक्स्ट पे, यानी कि जो हमने यहाँ पे काम लिख लिया था कि ये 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 करना है, तो एक मजदूर तैयार कर लिया वेक्टराइज लेयर के नाम से। अब उस मजदूर को बोला ये पड़ा है डेटा भाई, करो जरा काम इस पे, समझ आई बात की।
यहाँ पे ट्रेनिंग हुई है उसकी कि यार ये ये करना तुमने, समझ गए हो काम? वो कहता जी समझ, कितने पैसे लोगे यार, ये डिसाइड हो गया। And now at the end this vectorized layer will perform, यानी कि अडेप्ट करवाई जाएगी टू ट्रेन टेक्स्ट, ठीक है। अब यहाँ पे हमने ट्रेनिंग डेटा पे इस वजह से इसको अडेप्ट करवाया कि हमारे पास इंफॉर्मेशन लीक ना हो, लेकिन स्टार्ट में हमने बोला था कि most of the procedures we will perform on training and testing layers, ऐसे ही है। नाउ वी विल सी कि ये क्यों जरूरी था इस वक्त। ओके, यहाँ पे हमने ट्रेन टेक्स्ट को, जो रॉ हमारा डेटा सेट था उसको एक फंक्शन के मुताबिक हमने बना लिया रेशो वाइज। इससे क्या हुआ, हमने टेक्स्ट ओनली डेटा सेट रख लिया विदाउट एनी लेबल्स, यानी कि हमने वाई को यहाँ से रिमूव किया। उसकी वजह क्या है कि हमने टेक्स्ट पे सारा काम करना था, वाई लेबल पे नहीं करना था। टेक्स्ट के ऊपर से हमने स्टैंडर्डाइज करना था ना चीजों को, लेबल्स पे तो हमारी जरूरत ही नहीं है, वो या जीरो है या वन है। तो इस वजह से ये वाला फंक्शन यूज किया गया ट्रेनिंग डेटा सेट के ऊपर। एंड देन यहाँ पे आपका दोबारा से एक फंक्शन क्रिएट किया गया वेक्टराइज टेक्स्ट का, जिसको हमने इस वजह से बनाया यहाँ पे कि आप प्रोसेस कर सकें डेटा को। नाउ वी विल सी, जारी बात है हमें आउटपुट यहाँ पे नजर नहीं आ रही, सो इस वजह से कुछ चीजें एम्बिगियस रहेंगी फॉर श्योर। तो जैसे हम इसको रन करेंगे then we will see those things. तो बेसिकली अभी तक हमारा वेक्टराइज ही चल रहा है काम। And then we use is some batch and the labels here to retrieve different kind of data set, और हमने कुछ इस तरीके से डिफरेंट रिव्यूज के लेबल कर दिए नेगेटिव या positive, and then we created a kind of vector for that review and preview that review. For example ये रिव्यू था एक जो किसी ने लिखा, ठीक है, उस रिव्यू को आप कैसे वेक्टर फॉर्म में चेंज कर रहे हैं, and it comes in a form of array, ठीक है। एंड यू कैन सी कि यहाँ पे ये वाली इंफॉर्मेशन है, फिर आगे जाके कोई इंफॉर्मेशन नहीं है, and at the end it's not giving me giving us anything, ठीक है। तो ये वेक्टर के अंदर कन्वर्ट हो गया बेसिकली। मतलब ये कि ये जितना टेक्स्ट था इस रिव्यू का, एट द एंड हमने उसको एक इंटीजर के अंदर, इंटीजर के डेटा सेट के अंदर कन्वर्ट कर लिया। That's the only purpose of doing vectorization. जो अभी तक जितना काम किया है वो यहाँ तक पहुँचने के लिए किया है, ठीक है, पूरे टेक्स्ट के डेटा को। ओके, अब हमारे पास यहाँ पे अगर आपको नहीं पता कि किस तरीके से वेक्टराइज किया और कौन-कौन सी चीजें हमारे पास मौजूद हैं, सो हम क्या करते हैं, फॉर एग्जांपल यहाँ पे ये जो नंबर है ना, ये एक स्पेसिफिक टोकन को रिप्रेजेंट कर रहा है। जो 260 है इसके पीछे कोई टेक्स्ट छुपा हुआ है, जो 251 है इसके पीछे भी कोई टेक्स्ट छुपा हुआ है। वो जो टेक्स्ट छुपा हुआ है, we can actually see those text like this. For example 1287 के पीछे साइलेंट है, तेरह, तीन सौ तेरह के पीछे नाइट है, ठीक है, और 10,000 की इनकी ऑलरेडी एक वोकेबलरी भी पड़ी हुई है।
So you can see कि अगर आप वोकेबलरी की बेस पे इसको अडेप्ट करवाएं और डिफरेंट किस्म के टोकन्स जो हैं यहाँ पे आप असाइन करवाएं, then you can find a way out कि आप किस तरीके से वेक्टराइज लेयर की गेट वोकेबलरी के थ्रू हर टोकन की वेक्टर की इंडेक्स को चेक कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल कौन सा नंबर किस टेक्स्ट को शो करता है, कौन सा नंबर किस टोकन के अगेंस्ट है, ठीक है। So you can see that just to be on the safe side कि ये हमने किया क्या है, हमने वेक्टराइज किया और उसकी रिवर्स इंजीनियरिंग करके चेक कर रहे हैं कि वो किस नंबर से जाहिर किया जा रहा है। अब अगली चीज क्या है, हम बहुत करीब करीब पहुंच गए, लेकिन एक फाइनल प्री प्रोसेसिंग स्टेप है, ठीक है, और उसको हम चेक करते हैं कि वो कैसे यहाँ पे परफॉर्म किया जाता है। हमने कैशे बनानी होती है एक और डेटा को प्री फैच करना होता है। ये दो टर्म्स के बारे में किसने पढ़ा था इस, इस पूरे नोटबुक के अंदर आप में से, या नहीं पढ़ा इस चीज के बारे में कि कैसे कॉन्फ़िगर करते हैं डेटा सेट को फॉर परफॉर्मेंस? जी अभी पढ़ लें, कोई मसला नहीं है, मैं स्क्रीन ऊपर कर देता हूँ। कैशे होता है आपकी मेमोरी के अंदर डेटा सेव रहे, यानी कि आपने मॉडल एक दफा चलाया, वो मेमोरी के अंदर पड़ा है, बार बार छोटी छोटी फाइलों से रीड करने से वो मेमोरी के ऊपर डेटा आ जाना अच्छी बात है, ये यहाँ पे कहा जा रहा है कैशे का मतलब। और दूसरा इंपॉर्टेंट मेथड है prefetch, that overlaps data pre processing and model execution while training, ठीक है। तो आप प्री फैच भी कर सकते हैं डेटा को और कैशे भी कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल ये दो मेथड जो हैं, ठीक है, ये डेटा को लोड करने के लिए यूज होते हैं ताकि हमारा डेटा बॉटल नेक ना बने जब हम ट्रेनिंग कर रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर आपके पास साठ हजार फाइलें हैं टेक्स्ट की जिसके अंदर एक एक रिव्यू है, उसको रीड करना बहुत मुश्किल हो जाएगा। रादर इट्स ईजियर कि आप सारे का सारा टेक्स्ट आपकी कैशे के अंदर मौजूद हो, यानी कि सारे का सारा टेक्स्ट एक टोकनाइज फॉर्म या वेक्टराइज फॉर्म के अंदर आपके पास मौजूद है। समझ रहे हैं बात को? प्री फैच का मतलब भी यही है कि आप ट्रेनिंग के दौरान पहले से डेटा को प्री फैच करें फिर ट्रेन करें। प्री फैच का मतलब क्या है कि ट्रेनिंग से पहले सारा पकड़ लाओ, ट्रेनिंग के दौरान ना अकेली अकेली फाइल देखो, सही है। प्री फैच का मतलब ये है। और अब ऑटो ट्यून एक और मेथड है हमारे पास अपने डेटा को बफर साइज को ऑटो ट्यून करने का। इससे क्या होता है, हमारा जो डेटा है वो बेसिकली ऑटोली ऑटोमेटिकली हमारे पास प्री फेच भी होता रहता है या कैशे के अंदर आता रहता है। सो यूजुअली हम इस मेथड को यूज इस वजह से करते हैं कि कैशे बन जाए डेटा ट्रेनिंग से पहले, ठीक है। और ये ऑटोमेटिकली अगर आप चाहेंगे तो आपका जब भी आप मॉडल ट्रेन करेंगे उससे पहले आपकी कैशे बन जाया करेगी, ठीक है। So this is something related to the method जो टेंसरफ्लो के अंदर मौजूद है। आप इसको बफर साइज भी बोलते हैं। बफरिंग का तो पता होगा ना आपको, बफरिंग वही होती है ना जब आप एक चीज को चला रहे हैं, मूव कर रहे हैं, वो उसकी हाई क्वालिटी आपके पास आ रही है। अक्सर औकात आपने देखा होगा डेली मोशन के ऊपर समटाइम्स व्हेन, uh, आप कोई मूवी देखें तो वो कहता है कि बफरिंग कर रही है, मतलब चीजें अभी लोड हो रही हैं, डेटा अभी लोड हो रहा है, फिर आपको दिखाते हैं। समझ रहे हैं बात? वो होती है बफरिंग कि बफर कर रहा है। तो यहाँ पे आप क्या करते हैं, buffer size auto tune, auto tune के ऊपर रख देते हैं कि भाई जितना भी डेटा है वो हमारे पास पहले से आ जाए, ठीक है, और वो बफर उसका हो के हमारे पास मॉडल ट्रेन करे। यार इसकी सिंपल एग्जांपल ये है कि जब आप मॉडल ट्रेन कर रहे हैं ना, आपके पास डेटा रेडी होना चाहिए। ये नहीं है कि उस वक्त आप डेटा लेके आओ और उसको बार बार पढ़ो, ठीक है, दैट्स द मेन थिंग। अब क्रिएट करना है जी मॉडल, ये एक छोटा सा आपका जी मॉडल है सिंपली, ठीक है। आप यहाँ पे क्या करते हैं, सिक्वेंशियल लेयर बनाते हैं, यहाँ पे आपकी डेंस लेयर है, ठीक है। तो हमारे पास तीन चीजें यहाँ पे यूज हो रही हैं। लेयर्स हमारे पास एक एम्बेडिंग की है, दूसरी हमारे पास ड्रॉप आउट की है, तीसरी global average pooling one dimensional की है, एंड चौथी हमारे पास ये अगेन ड्रॉप आउट की है, पांचवी जारी बात है हमारे पास डेंस है जो आउटपुट हमें बता रही है, ठीक है। And now we need to see कि ये हमारे पास जो पांच की पांच लेयर्स हैं ये कैसे परफॉर्म कर रही है, ठीक है। अब इन पांच की, अ, जो तीन और दो पांच लेयर्स हैं, इसके अंदर मुझे कोई बता सकता है कि हमारे पास इनपुट लेयर कौन सी है? यहाँ पे हमारे पास कौन सी इनपुट लेयर है, कौन सी हिडन लेयर है और कैसे काम कर रहे हैं यहाँ पे। <clears throat> चलें आप ऐसा करें, मैं ये आपको कोड भेजता हूँ, मुझे जरा कमेंट करके बताएंगे, बल्कि आपके पास है ही ये। यहाँ पे हर लेयर के आगे कमेंट करके बताएंगे ये कौन सी लेयर है और कौन सी नहीं, ये वाले कोड को।
गौर से देख लें, कोई मसला नहीं। सिर्फ एक आंसर आया अभी तक मेरे पास। बताने को मैं भी बता के करके आगे चला जाऊंगा, लेकिन फिर आपको समझ नहीं आएगी ये कैसे बनाया जाता है।
चलें, होपफुली आपको समझ आ गई होगी जिन्होंने देखा। अब यहाँ पे दो चीज़ें मैटर करती हैं। पहली जो लेयर है, अ, जो हमारे पास एम्बेडिंग की लेयर है, टेंसरफ्लो के अंदर ये लेयर यूज होती है आपके फीचर्स या पॉसिबल, अ, वैल्यूज ऑफ वेक्टर्स को चेक करने के लिए कि कितने पॉसिबल वेक्टर्स इसके अंदर आ सकते हैं। और ये एम्बेडिंग लेयर इस वजह से कहलाती है क्योंकि ये कन्वर्ट करती है हर एक वर्ड को एक स्पेसिफिक वेक्टर के अंदर, ठीक है, एम्बेड करती है चीज़ों को एक स्पेसिफिक वेक्टर के अंदर। एम्बेडिंग मैंने आपको बताया था ना, अगर आप याद करें एम्बेडिंग के अंदर मैंने बताया था ना कि एक ही चीज़ के रूल्स को दूसरे पे अप्लाई कर देना। यानी अगर मैंने मैन लिखा है और इसका वेक्टर है 226, तो इसका मतलब जो रूल्स मैन के साथ है वो 226 के साथ है। तो एम्बेडिंग लेयर का भी मतलब यही है कि जो आप एक वेक्टर को बना देंगे वो वेक्टर को एक स्पेसिफिक करेक्टर के अंदर कन्वर्ट करके आप पॉसिबल वेक्टर्स यहाँ पे उसको रीड आउट करवाएं एंड देन आप उसकी डायमेंशन बताएं कि कितनी डायमेंशन का रखना है, ठीक है। और यूजुअली ये एम्बेडिंग डायमेंशन और पॉसिबल फीचर्स जितने इसके अंदर आने हैं, सॉरी नॉट फैक्टर्स, उन दोनों, अ, आर्गूमेंट्स पे ये लेयर बनती है, ठीक है। तो जितने भी मैक्सिमम फीचर्स हमारे हैं प्लस वन उसके अंदर ऐड करेंगे तो वो पॉसिबल फीचर्स हो जाएंगे, ठीक है। पॉसिबिलिटी कितनी है, कितने फीचर्स इसके अंदर आ सकते हैं लेयर के अंदर, वो यहाँ पे होता है। एंड देन दूसरी लेयर जो है ड्रॉप आउट की लेयर होती है, ये क्या करती है, ये बेसिकली आपकी ओवर फिटिंग को रिड्यूस करती है। यानी कि ये 20% डेटा अपने पास रखती है और हर एक, अ, अ, ट्रेनिंग के दौरान ये डेटा देती रहती है। अच्छा ये लो पकड़ो, और ये पकड़ो, इसको नहीं तुमने देखा, ये वाला पकड़ो, इसको भी नहीं देखा, ये वाला पकड़ो, इसको भी नहीं देखा। सो उससे क्या होता है, ओवर फिटिंग आपकी रिड्यूस होती है, ओवर फिटिंग नहीं होती। वरना एनएलपी के अंदर ओवर फिटिंग बहुत ज्यादा हो। क्यों? क्योंकि इतना ऑर्गेनाइज्ड वे में ये न्यूरल नेटवर्क ट्रेन हो रहा होता है कि हर एक चीज का एक वेक्टर है, हर एक वेक्टर की एक सीक्वेंस है, सीक्वेंस की वजह से ये ओवर ट्रेंड होने का इसका खतरा होता है मॉडल का, ठीक है। मतलब ये जनरल ट्रेंड में नहीं जाता, इस वजह से हम ड्रॉप आउट्स लेयर यूज करते हैं विच रिड्यूसेस द ओवरफिटिंग। और ये क्या करता है, रैंडमली एक फ्रैक्शन अपने पास रख लेता है, ठीक है, जिसको 20% यहाँ पे दी है 0.2 की, एंड ये क्या करता है, और ये हर एक, अ, प्रोपेगेशन के दौरान आपको एक सेट देता रहता है कि ये वाला पकड़ो, ये वाला पकड़ो, आपकी ओवरफिटिंग रिड्यूस हो जाती है। फिर हमारे पास आती है global average pooling one dimensional layer. ये सिंपली हमने यहाँ पे लिखा है कि वन डायमेंशनल लेयर यहाँ पे है। इसका मतलब क्या है कि आपका डेटा पीछे से जो भी आ रहा है ना वेक्टर्स का, वो वन डायमेंशन के अंदर कन्वर्ट हो जाना।
समझ रहे हैं बात को? पूरी की पूरी लेयर वन डायमेंशन के अंदर चली जानी है, इसका और कोई मकसद नहीं है सिवाय इसके। मतलब ये कि ये रिटर्न करती है fixed length of output vector, कि यहां से इस एक स्पेसिफिक आउटपुट वेक्टर से ज्यादा लेंथ नहीं हमारी होनी चाहिए। वेक्टर क्या है आपको मैंने पहले बता दिया, जो हमारे पास स्पेसिफिक किस्म के नंबर हैं, इंटीजर्स हैं। देन ड्रॉप आउट अगेन हमारे पास वही आती है। फिर हमारे पास डेंसली कनेक्टेड लेयर है, यानी कि पिछले सारे के सारे आउटपुट इस लेयर की इनपुट के साथ अटैच होती हैं, डेंसली लेयर है और यही हमारी आउटपुट लेयर है, जिसके अंदर हमारे पास वन इस वजह से है क्योंकि इसने हमें बाइनरी क्लासिफिकेशन बतानी, और किस फॉर्म में बतानी है हमें बाइनरी क्लासिफिकेशन? जीरो या वन की फॉर्म में। So we don't need any softmax function here, यहां हमें चाहिए। तो यहां पे हमने क्यों कोई फंक्शन नहीं यूज किया, कोई बता सकता है? एक्टिवेशन फंक्शन क्या करते हैं और हमने यहां पे क्यों नहीं यूज किया? The question is why don't, why we didn't use any activation function here? <clears throat> नहीं मतलब यहाँ पे हमने क्यों नहीं किया यूज? एट द एंड चलो लगा लो, पीछे तो हम बाद में डिस्कस करेंगे कि रेल्यू और बाकी चीजें हमने क्यों नहीं यूज की। यहाँ पे चलो हम इसलिए नहीं चाह रहे क्योंकि हमें लीनियर एक्टिवेशन चाहिए, पीछे से जो भी वैल्यू आ रही है वो या जीरो होगी या वन होगी, ठीक है। एक ही एक्टिवेशन है तो उसकी बेस पे हमारे पास वैल्यू आ जाएगी, और जो वैल्यू हमारे पास आएगी हम उसकी बेस पे प्रेडिक्शन लगा सकते हैं कि ये टेक्स्ट पॉजिटिव था या नेगेटिव था, ठीक है। ये तो हम कर सकते हैं, वी नो दैट, या जीरो आएगी या वन आएगी। Okay, but what about this one? यहाँ पे क्यों नहीं, एक, एक का आंसर आया कि जी एम्बेडिंग की वजह से हमने नहीं किया एक्टिवेशन फंक्शन यूज। तो इसको हम लीनियर एक्टिवेशन फंक्शन बोलते हैं by the way, by default जो होता है, जो कुछ नहीं करता, मतलब वही रिजल्ट देता है जो पीछे से आ रहे हैं।
चलें ये क्वेश्चन अपने पास लिख लें कि इस जगह पे हमने कोई एक्टिवेशन फंक्शन क्यों नहीं यूज किया। तो ये इंपॉर्टेंट है, इस पे हम डिस्कशन भी करेंगे। और एट द एंड ये हमारा मॉडल ट्रेन होके ये कुछ समरी हमारे पास आती है। अब यहाँ पे कीवर्ड है कि एम्बेडिंग क्या है, एम्बेडिंग के साथ ड्रॉप आउट क्या होता है और बाकी चीज़ें क्या होती हैं। अगर आप इस कोड को उठा के एक्सप्लेन दिस कोड करेंगे तो आपको सारी चीज़ें समझ आ जाएंगी कि why we are not using these things और क्यों हम यूटिलाइज नहीं कर रहे, ठीक है। अब मॉडल तो हमने यहाँ पे क्रिएट कर लिया, but still we need to find out many other things. ये हो गया मॉडल क्रिएशन। इसके बाद हमने क्या करना होता है, मॉडल को कंपाइल करना होता है, जिसके अंदर हमारे पास एडम एंड मैट्रिक्स बाइनरी एक्यूरेसी का आ गया थ्रेशोल्ड की बेस पे, और फिर हमने यहाँ पे भी बाइनरी क्रॉस एंट्रोपी जो है उसका लॉस फंक्शन यूज किया। एंड देन यहाँ पे हम मॉडल को ट्रेन कर रहे हैं, ट्रेनिंग डेटा सेट पे, वैलिडेशन डेटा सेट पे, और ईपॉक्स हमने दे दिए। एट द एंड हमारे पास दस ईपॉक्स पे यहाँ पे मॉडल ट्रेन हो जाता है basically, and takes a lot of time, ठीक है। ये दस ईपॉक्स थे या कितने थे? यस, टेन ईपॉक्स। <clears throat> तो अब मुझे कोई बता सकता है, मैंने यहाँ पे लिखा है वन ओवर टेन ईपॉक, यहाँ पे आउटपुट आ रही है वन ओवर टेन ईपॉक, लेकिन ये पहला चल रहा है अभी, फिर यहाँ पे दूसरा ईपॉक चल रहा है, फिर इतना कुछ आ रहा है, फिर तीसरा चल रहा है, फिर सो ऑन एंड सो फोर्थ, फिर दस की तरफ आता है। ये क्यों हो रहा है ऐसा? बड़ी आसान इसकी एक्सप्लेनेशन है। ये जो हमारे पास चीजें आ रही हैं ना, छह सौ पच्चीस, छह सौ एक, छह सौ दो, ये मैं आपको बताता हूँ। ये जो चल रहा है ना one over six two twenty five, ये क्या है जो मैं अभी आपको आर एन एन की एक्सप्लेनेशन बता के हटा था, तो ये क्या चीज है? One over six two five, एक ही लेयर पे बार बार जो चीजें हो रही थी। टी समथिंग मैंने आपको बताया था, शायद आपको याद हो, जिसको मैं टाइम बोल रहा था वहां पे। तो यहाँ पे सीक्वेंस पॉइंट है ना एक, ठीक है, समझ आ गई बात की। तो बेसिकली इसकी बेस पे सारा काम चल रहा है, ठीक है। तो ये अगर एक ईपॉक के अंदर ये one over six twenty five and so on so forth चलता जा रहा है, so this is somehow it's working, ठीक है। बाय द वे बाकी चीजें जो हैं आपको समझ है कि ninety six over six two five का मतलब है कि ये नाइन्टी सिक्स टाइम पॉइंट पे चल रहा है, मतलब एक चीज पहले चलती है, फिर दूसरा टोकन आ रहा है, फिर तीसरा, फिर चौथा, फिर पांचवा, फिर छठा, फिर सातवां, फिर आठवां, छह सौ पच्चीस टोकन टोटल होंगे, फिर अगला ईपॉक चलेगा। सो अगर मैं <clears throat> यहाँ पे लॉस चेक करूं इसका पहले ईपॉक पे पॉइंट सिक्स सिक्स टू थ्री है, पॉइंट सिक्स नाइन है, और फिर आगे चलते हैं जी एट द एंड हमारे पास जो लॉस है पॉइंट थ्री है, सिक्स से थ्री पे आ गया और एटी सेवन हमारी एक्यूरेसी होगी, ठीक है। This fairly naive approach achievements in accuracy above eighty six percent, ठीक है। और ईपॉक्स की बेस पे आप एक्यूरेसी तो अचीव कर लेते, सारा कुछ अच्छा होता है, but still you need to find out कि आपकी एक्यूरेसी हिस्ट्री की बेस पे कैसी चल रही है, which shows us these kind of trend, training and validation loss की बेस पे। We will see these terms and all of these things, लेकिन आप कम अज कम यहाँ तक अगर आपका कोई क्वेश्चन है we can think about that and we can have a look inside. और फील्स लाइक कि इसको हम फिर नेक्स्ट क्लास के अंदर स्टार्ट करें तो बेहतर है, क्योंकि रीज़न ये है कि अभी आप लोग ट्रेनिंग और वैलिडेशन जो है इसके बारे में इतना इन्फॉर्मेशन नहीं रख रहे। So we will see that कि ट्रेनिंग एंड वैलिडेशन की डिफरेंट कर्व्स कैसे होती हैं। For example this is training and validation loss, जब कनेक्ट होता है हमारे पास तो दिस इज सेइंग कि जनाब दस पे जाके आपका ट्रेनिंग एंड वैलिडेशन लॉस जो है वो बढ़ना या कम होना रुक जाता है किस्म का। And here is the loss, और ये इनका एक पैटर्न हमारे पास आ रहा है। ये हमारे पास दूसरा पैटर्न है इसका ईपॉक्स एंड एक्यूरेसी का। तो एक लॉस फंक्शन होता है, एक हमारे पास एक्यूरेसी होती है, तो दोनों को आप चेक कर सकते हैं कि कहाँ पे हाईएस्ट है, उसकी बेस पे आप कॉल बैक फंक्शन सेट कर सकते हैं इसके अंदर भी। बट एट द एंड आप अगर मॉडल ट्रेन कर लें, ये मैं आपको पढ़ाऊंगा सारा ट्रेनिंग एंड वैलिडेशन के बारे में, कर्व्स और इनकी सेटिंग, ये सारा कुछ हम देखेंगे। बट फॉर नाउ हमारे पास यहाँ पे आप इस मॉडल को जो है एक्सपोर्ट भी कर सकते हैं, ठीक है। और बेसिकली आप सिग्मॉइड फंक्शन को भी रख सकते हैं इसके अंदर if you want to use, and then you can also export the model with compiled version with this one, and then you can test with raw test data set, and sometimes आपके पास ये एग्जाम्पल्स हैं। अब आप यहाँ पे कुछ भी लिखेंगे और उसको प्रेडिक्ट करेंगे एग्जाम्पल को, then you will have an output like this. तो अगर सिग्मॉइड फंक्शन है आपके पास एक्टिवेशन में, सॉरी जो लास्ट फंक्शन एक्टिवेशन फंक्शन वहां पे सिग्मॉइड रखते हैं, तो या ये जीरो देगा या वन देगा, ठीक है। अदरवाइज आपके पास कुछ इस तरीके से सारी प्रोबेबिलिटीज आ जाएंगी, ठीक है। यहाँ पे अरे पहले वाले की है जनाब पॉइंट सिक्स, दूसरे की फोर थ्रू, पॉइंट फोर टू, तीसरे की point three four. So we don't know कि किसकी कौन सी कैटेगरी बनती है। अगर आप गौर करें यहाँ पे दिस मूवी वाज ग्रेट, तो वन है पॉजिटिव, इसी वजह से ये वन के आसपास है पॉइंट सिक्स। सिग्मॉइड होता तो इसको पॉजिटिव कह देता। दिस मूवी वाज ओके, ये पॉइंट फाइव के पास पास है, इस वजह से हम इसको न्यूट्रल नहीं कहेंगे, ये नेगेटिव में कंसिडर होगा क्योंकि ये पॉइंट फोर है इसकी value. This movie was terrible, obviously इसे नेगेटिव कमेंट, तो यहाँ पे ये पॉइंट थ्री है जिसका मतलब ये जीरो पे आएगा।
एस फंक्शन के थ्रू। तो इस तरीके से आपका मॉडल जब ट्रेन हो जाता है ये ऑटोमेटिकली इस तरह के टेक्स्ट को पॉजिटिव नेगेटिव के अंदर क्लासीफाई करता है, and then at the end you can have a look on this data set. बाद में आप सेम चीज को डिफरेंट और किस्म के क्लासिफिकेशन के अंदर भी कर सकते हैं, मल्टी क्लास क्लासिफिकेशन के अंदर, जिसमें positive, negative, neutral, sad, happy इस तरह के कमेंट्स भी आ सकते हैं और उसके लिए एक्टिवेशन फंक्शन चेंज हो जाएगा। मल्टी क्लास क्लासिफिकेशन में क्या होगा, सॉफ्ट मैक्स या डिफरेंट अदर फंक्शंस आप यूज कर सकते हैं जिसमें मल्टी क्लास क्लासिफिकेशन होगी। बाकी डेटा की मेन टर्म्स sentiment analysis के लिए यही हैं जो हमने की हैं अभी। You have to look into that. और ये आपके पास कुछ एक्सरसाइज के क्वेश्चन है, if you want to, um, do that exercise that would be great. Otherwise next example जो है वो थोड़ी सी कॉम्प्लेक्स में लेके आऊंगा और ए टू जी कोडिंग के साथ हम उसको देखेंगे। ये नोटबुक आपके पास है, आप इसको देख सकते हैं, इसको ट्राई करें, इसको पढ़ें अच्छे तरीके से। कोई क्वेश्चन हो यू कैन आस्क दैट, और इसको करने के बाद क्वेश्चन कीजिएगा इससे रिलेटेड, क्योंकि ज़ाहिर बात है मुझे पता है कल किसी ने भी इस पर परफॉर्मेंस नहीं की होगी, किसी ने इसको रन नहीं किया होगा, आई नो दैट, लेकिन still now we know many terms जो यहाँ पे हमें क्लियर किए हैं। यहाँ पे रिकॉर्डिंग को स्टॉप करता हूँ।